सीरल एक रिष्टा साचिदारीका में आरियन और साची मिलकर ढूर रहे हैं निकिता के खिलाफ सुबूद सीरल एक रिष्टा साचीदारीका में चल रहा है हाई वल्टेज डामा तो में आप देख रहे हैं कि आरेन और साची ने मिलकर निकिता के अगेंस चली है एक चाल उन्होंने साची के करेक्टर को शो में मार दिया है और साची के रूप में ही मालविका को लेकर आये हैं बस मौडर्न अफ्तार में उन दोनों ने ये सब इसलिए किया है क्योंकि निकिता के सचाई सेथिया परिवार के सामने लेकर आना चाहते हैं निकिता ने आइरायन को जूटे मॉलक्षिटेशन के केस में फसा दिया था, लेकिन अब वो दोणो निकिता के सचाई जान चुके हैं, और इसलिए वो दोनुं मिलकर ये सब कर रहे हैं. आरेन ने साची को मार के उसकी मरने के बाद की पूजा भी कर दी है जिससे निकिता को यकीन हो जाए कि साची अब इस दुनिया में नहीं है वो मर चुकी है वो ये सब इसलिए कर रहा है क्योंकि वो निकिता के अगेंस प्रूफिक अठा करना चाहता है शो के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे मालविका और आर्यन के रोमैंटिक अफदार को अब साची बन चुकी है मालविका और इसलिए वो चुप चुप कर आर्यन के साथ रोमैंस करती नजर आएंगी निकिता को मालविका पर डाउट होगा और इसलिए वो उस पर रखती है नजर अब देखते हैं कि आरियन और साची निकिता की इस स्मार्टनेस को कैसे हैंडल करते हैं वैले शो से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब सीरल एक रिष्टा साची दारी का में आरियन और साची मिलकर ढूड़ रहे हैं निकिता के खिलाफ सुबूद सीरल एक रिष्टा साची दारी का में चल रहा है हाई वोल्टेज रामा शो में आप देख रहे हैं कि आरेन और साची ने मिलकर निकिता के अगेंस चली है एक चाल उन्होंने साची के करेक्टर को शो में मार दिया है और साची के रूप में ही मालविका को लेकर आये हैं बस मौडरन अफ़तार में उन दोनों ने ये सब इसलिए किया है क्योंकि निकिता के सच्चाई सेथिया परिवार के सामने लेकर आना चाहते हैं निकिता ने आरेन को जूटे मॉलस्टेशन के केस में फसा दिया था, लेकिन अब वो दोनों निकिता के सचाई जान चुके हैं, और इसलिए वो दोनों मिलकर ये सब कर रहे हैं, आरेन ने साची को मार के उसकी मरने के बाद की पूजा भी कर दी है, जिससे निकिता को यकीन हो करती नजर आएंगी, निकिता को मालविका पर डाउट होगा और इसलिए वो उस पर रखती है नजर, आप देखते हैं कि आरेन और साची निकिता की इस स्मार्टनेस को कैसे हैं, वेले शो से जूरी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब